वर्ल्ड चम्पियंशिप पीवी सिंधू गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली इंडियन बनी, फाइनल में नोचोमी ओकुहरा को दी शिकस्त। नए दिल्ली, भारत की स्टार शटल पीवी सिंधू ने इतिहास रच दिया। उन्होंने BWF वर्ल्ड चम्पियंशिप के विमिन्स सिंगल्स के फाइनल में जापानी खिलाडी नोचोमी ओकुहरा को एक तरफा हराते हुए गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया। वह स्टून्मेंट का खिताब चीतने वाली पहली भारतियब बन गई हैं। स्विक्सलेंड के बासेल में 38 मिनट तक चले खिताबी मुकाबले में वर्ल्ड नम्बर पांच सिंधु ने 21-7 और 21-7 से जीत दर्ज की। इसके साथ ही उन्होंने इस टून्मेंट में 2017 में ओकुहरा से मिली हार का बदला भी ले लिया। यह उनका वर्ल्ड चम्पियंशिप में पहला गोल्ड मैडल है जबकी कुल पांचवा मैडल है। बदा दे की ओलंपिक की सिल्व मैडलिस्ट यह शटले इस से पहले 2017 और 2018 में सिल्व और 2013 वर 2014 में ब्रॉंज मैडल जीत चुकी है। पढ़े, सिंदू ने कहा, मा का बर्ट दे, जीत उन्हें समर्पित। पहला गेम 16 मिनिट में जीता। 16 मिनिट तक चले पहले गेम में इंडियन शटल ने जबरदस्ट शुरुआत की और लगातार साथ पॉइंट्स लेते हुए जापानी खिलाडी पर आठ माइनस एक की बड़त बना ली। इस दोरान वर्ट नंबर माइनस चार नाचोमी नेट पर बुरी तरह विफल रही जिसका फाइदा सिंधू को मिला। सिंधू ने यहां दबाब बनाए रखा और जोड़दार स्मेश लगाया जिसका विपक्षी खिलाडी के पास कोई जवाब नहीं था। पहले गेम में ब्रेक की समय उनकी बड़त 11-2 हो गए। ब्रेक के बाद जब गेम शुरूप हुआ तो जापानी शटलर ने टकर देने की कोशिश लेकिन बहु सफल नहीं हो सकी। लंबी लंबी रेलियों के बीच सिंदु ने लगातार 5 पॉइंट लेकर बड़त 16-2 कर ली। यहां प्रोजोवी को 2 पॉइंट जरूर मिले लेकिन उसमें सिंदु के आउट शॉट की भूमिका रही। इसके बाद भारतिय शटलर ने कोई मौका नहीं दिया और पहला गेम 21-7 से अपने नाम करते हुए 1-0 की बड़त ले ली। दूसरा गेम भी रहा एक तरफा। पीवी सिंदु के खेल का दूसरे दौर में भी ओकुहारा के पास जवाब नहीं था। 22 मिनट तक चले इस गेम में शुरुआत तो रोचक रही लेकिन जल्द ही सिंदु ने बड़त बनानी शुरू कर दी। देखते ही देखते उनकी बड़त 11-4 हो गई। ब्रेक के बाद जब गेम शुरू हुआ तो सिंदु ने लगातार 5 पॉइंट लेकर बड़त 16-4 कर इस चीत के साथ ही उन्होंने उकुहरा के खिलाफ चीत हार का अंतर 8-8 से बराबर कर लिया है।